आपको स्वगत करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो है संजे द ब्रेव वाय यह क्लास 7 के रेंडबू इंगलिस से मैं आपको पड़ा रहा हूं और चैप्टर लेसन नंबर 3 है तो चलिए आज हम आपको इस चैप्टर के माध्यम से संजे द ब्रेव वाय यानि संजे एक बहादू लड़का है तो चलिए इस्टेप बैस्टेप समझते हैं कैसे हम इंगलिस को अपने संजे को कैसे दूर कर सकते हैं तो सबसे पहले हमें खुद को वहाँ पर रखना होगा तभी में अपने आपको इंग एक सहज रूप से एकस्पिन करने में असान रहेगा तो हम संजे जरब पर आप किसी का नाब रख सकते हैं तो यहां पर हमारे साथ का विध्यारती संजे था यानि संजे कच्छा साथ का विध्यारती था कि अब फिर यहां पर क्वामा लगा है मैंने कहा ना कि जब एक सब्जेट को और भी किसी ऑब्जेक्ट से जोनना पड़ता है तो हम इसके लिए कौमा का इस्तमाल कर सकते हैं यहां पर फिर एक कौमा दिया यानि सिर्फ अभी इसके और कहा गया यानि विलेज है तो सांतिपूर यानि सांतिपूर बिलेज में यानि वह अपनी माता पिता के साथ सांतिपूर गाउं में रहता था समझ मैं आपको कितना अच्छा है यानि उसने खो चुका यानि उसने खो दिया देखें कभी भी जब भी टेंस में चुका है चुकी थी अगर ऐसे चीज़ें मेरे दोस्तो तो टेंस के वल ऊस्था तक समझने के लिए चिर दिया जाता है और इंगलिष के लिए हमें सिच्वेशन और कंडिशन को जैसे होते निंहीं अंग्रे जै़से बोलते एच जिसने बोलने के लिए क्या है शिर्फ पैर एक्सिडेंट में tv lange था समझ माया he always felt that everyone looked at his legs and laugh at the way he walked कितना अच्छा बुला है वह हमेसा यानि वह सदेव felt यानि महसूस करता था that everyone looked at his legs जो सभी लोग उसके पैरों को देखते थे हसते थे आप जब वो कर दलता था रास्तों पर तो बार बार हशते थे और उसको चिढाते थे तो इस सबको देखते उसको बुरा महसूस होता था ठीक है तो इसलिए he always tried to avoid people वो हमेशा tried मतलब कोशिच करना tried मतलब कोशिच किया यानि वो हमेशा उन लोगों से बचने के लिए कोशिच किया करता था ठीक है आगे देखिए one morning when Sanjay did not यहां पे past tense में ही बात हो रहा है तो past tense में ही बोल रहा है one morning यानि एक अगली सुभा या एक सुभा when Sanjay जब Sanjay did not get up यानि जब Sanjay नहीं उठा तो his mother यानि उसकी mummy या उनकी mummy woke him up वोक मतलब उठाया किसको उनको उठाया यानि एक सुभा जब Sanjay नहीं उठाता तो उसकी mummy ने उसको उठाया समझ मैं है अब देखिए उनकी mother क्या कहती है wake up Sanjay उठो Sanjay you are getting late तुम लेट हो रहे है या देरी हो रहा है Sanjay कह रहा है mother mom I don't want to go to school I don't मतलब मैं नहीं चाहता I don't want मैं नहीं चाहता go to school जाना नहीं चाहता mother mother why Sanjay mother ने पूछा क्यों Sanjay क्यों तो Sanjay ने उतर दिया I feel neglected मैं मैं बहुत ही उपेच्छित महसूस करता हूं my schoolmates don't like my company मेरे schoolmates यानि मेरे सापाथी मेरे दोस्तों मेरे मेरी company यानि मुझे अपने साथ में नहीं रखते हैं मुझे पसंद नहीं करते हैं मा ने बुला my dear child मेरे प्रिय बेटा you are a strong boy तुम एक ताकतवर लड़के हो एक बहादूर हो don't lose heart मतलब आपने हिर्दे को मैं अपने हिर्दे को नीचा मत गिराऊ यानि अपने आपको same feel मत करो you have so many good qualities आपके पास बहुत अच्छी quality है a day will come when everyone will praise you एक दिन आएगा एक दिन आएगा जब सभी लोग आपके लिए ताली बजाएंगे संज्वाया कितना अच्छा बुला गया है संज्जे half heartedly वो के मगर वो आधे मन से का okay ma okay ma I will go मैं जाओंगा संज्जे वाक slowly to the school संज्जे ये वाक मतलब धीरे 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 वाक करते वो school गया as he entered the school जैसे ही उसने स्कूल में प्रवेश किया he tortured and fell down वो लड़ा कर जमीन पर गिर पड़ा he noticed और उसने नोटिस किया कि children were is turning at him कुछ लड़के उसके सामने खड़े हैं suddenly they worst suddenly they worst worst कभी इसमें दिया है आगे देखिए आगे बोल रहा है into laughter मतलब suddenly उसके उपर लोगों ने हसना शुरू कर दिया he felt miserable miserable मतलब दुखी यहनों उसने दुखी मैसूस किया he thought of his mother's word उसने अपनी मा उसने अपनी मा के सब्दों को विचार किया याद किया कि मेरी माने मुझसे क्या कहा था he kept his chin up and went to the class उसने अपने आपको ठंडा रखा अपने आपको धैर रखा फिर वो उपर गया फिर वो क्लास में प्रवेश किया during the break यानि break के दौरान he tried to talk to Amit उसने अमीद से बात करने की कोशिस की who said beside him जो उसके बगल में बैठा था your watch is very nice Amit तुम तुम तुमारा यूर वाच या तुमारी द्रिश्टी बहुत ही अच्छा है Amit यानि तुमारा आखे बहुत अच्छा है Amit he said उसने कहा but Amit returned away towards विपीन Amit विपीन की ओर आगे बढ़ा Amit प्रियंटेड बोला ना Amit प्रियंटेड नौर टु हैब हाड हीम प्रियंटेड का मतलब क्या होता है नाटक यानि अमित जो है to have heard him यानि उसके हिर्दे से क्या किया नाटक नहीं करता था यानि कभी उससे खेलता नहीं था Sanjay moved closer to Sanjay धीरे-धीरे Amit के पास moved किया तब he could be heard easily और उसने heard easily यानि आसानी से उसके हिर्दे से जूड़ गया यानि जगह बनाया Sanjay क्या कह रहा है Hey Amit which is your favorite game तुमारा सबसे पसंदिदा गेम कौन सा है do you like swimming क्या तुम्हें तेरना पसंद है Amit ने का without looking at him बिना उसे देखे ही उसने कहा हाँ I like swimming मुझे swimming पसंद है Sanjay ने कहा I also like swimming मुझे भी swimming पसंद है suddenly everyone stop talking and look at him अचानक सभी लोग ने वहाँ पर रुका और बाते किया और उसके तरब देखा अरुन ने कहा in disbelief मुझे विश्वास नहीं हो सकता और विश्वास लग रहा है do you know how to swim तुम जानते हो कैसे तरते हैं all the students started laughing सभी बच्चे फिर से उसके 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 उसने सुरू कर दिए Sanjay was very upset Sanjay फिर से दुखी हुआ when he reached home that day जब वो उस दिन अपने घर पहुचा था तो it was उसी समय उसकी माने came to know that something went wrong क्या तुम्हें जान उसकी माने आकर उसे बताया तुम जानते हो कुछ ही तुमारे साथ गलत हो रहा है तो मदर ने का what happened son क्या हो बेटा why are you so upset तो क्यों उतना दुखी हो Sanjay ने का I will never to go to school again फिर से उसने का मैं दोबारा इसकूल नहीं जाओंगा the students are not friendly सभी बिदार्ती हमारे दोस्त नहीं है with me they don't even share anything with me वे लोग कुछ भी मेरे साथ यहर नहीं करते मदर ने का don't get upset son don't get upset यानि दुखी मत हो बेटा be friendly with them and very soon बहुत जल्दी तुमारे दोस्तोंगे बहुत जल्दी तुमारे दोस्त बनेंगे things will change अपने आपको बदलने की कोसिस करो दा नेक्स्ट मॉर्निंग अगले सो अगले स्वह वें संजे गुइंग टु स्कूल जब संजे इस्कूल जा रहा था यह सा अगर उसने एक लड़की को देखा ड्राउनिंग क्या गोलना है ड्राउनिंग मतलब डूबते हुए इंड़ कानल कानल मतलब क्या आता है नहर में इसकूल के पास नहर में एक लड़की को डूबते हुए देखा ही इमेडियेटली आफर्ड हीस करच टू दर गाल उसने तुरंत ही इस करच मतलब बैसाखी अपने बैसाखी से उस लड़की को बचाया सी हेल यानि सी हेल हेल मतलब आयोजित किया है सी हेल इट यानि उससे आयोजित किया अधर फ्लू ऑफ द वाटर वाज रैपीड अग जो पानी की जो धारा है वो काफी गती में थी संजे कौट अफ द गाल टेटली संजे ने लड़की के हातों को काफी मजबूती से पकड़ा था बट आफ्टर ट्राइंग हार्ड कोशिस करने के बावजूत भी ही कुड पूल हर टू द बैंक और ही कुड उसने उसको टू द बैंक किनारों पर खिस सका यानि खीटा था संजे वाज अस्थोनीजड वेन ही सा द फेश टू द गर्ल ही रेस्क्यूड संजे जब अस्थोनीजड अचल चकीत हो गया था जब उस लड़की के चैरें को देख सब्सक्रीट जब लड़की कोई आँ अमित की बहन थी रीता उसका नाम क्या था रीता वाइदेन यानि उसके दवारा मिनी पीपल वाइदेन उसके बाद सभी लोग वहां पे कटे हुए और उसके लिए ताली बजाए संजे के लिए अगले दिन जब ही रिज दा इस्कूल जब इस्कूल पहुचा दा इस्टुडेंट्स वेर इस्टेंडिंग इनक वेर क्लेपिंग फॉर हीम मतलब क्या होता है कतार में जब ही स्कूल पहुचा तो वहां पर सभी विद्धार्ती खड़े थे एक कतार में और वेर क्लेपिंग फॉर हीम और वहां सभी लोग उसके जहां उनके लिए तालियां बजाए जा रहे थे अबरी इस्टुडेंग वांटे टू टॉप एंड शेक हैंड वीद हीम मिनवाइल यानि मिनवाइल मतलब इस दौरान क्या बुलने हैं सभी विद्धार्ती उससे बात करना चाते थे हाते मिलना चाते थे और इस दौरान अमित केम टू हीम एंड से अमित उनके पास आया औ कि जब किसी भी सब्जेट के बारे में किसी भी दुसरे सेंटेंस से जोड़ कर बताया जाता है तो हमें एक कनेक्टर का काम करता है क्या करता है कनेक्टर का काम करता है यह जोड़ने काम करता है ठीक है इसको भी हम वीडियो में समझायाने बहुत अच्छे से आई होप कि आ आगे देखिए अमीद ने का I'm sorry please forgive me forgive me बोला ना forgive me for my misbehavior I'm sorry मुझे माफ करो please मुझे छमा कर दीजे मेरी इस गुरे बहबार के लिए संजे ने का it's okay कोई बात ने you are my friend तुम मेरे दोस्तों don't feel sorry कि तुम माफी मत मागो माफी मागने मैसस मत करो in the morning assembly यानि सुभा में उस सुभा के सभा में the principal of the school यानि स्कूल के principal ने संजे से कहा on to the stage यानि स्टेज पर आओ संजे state forward confidently on to the stage to accept the bravely award कितना अच्छा यह motivation भी है मेरे दोस्तों motivation भी होता मेरे का ना बात करके देखिए जब आप सब्सब्दों से बात करेंगे तो जैसे लगएगा कि हम अपने आपको यहां पर रेक करके इसमें हम like participate कर रहे हैं ठीक है तो इसी तरह से पढ़ाई ऐसे कि हेति आखिए जब भी है पढ़ता उट मैं इसी तरह परता नहीं कि मैं सामने से सामने वाले सब्सक्ट से बात करता हूं क्या हूँ से बात करना चाहता है कि नहीं वह तभी करना आया और ब्रेवरी आवार्ट को सिवकार किया on the year from the principal अब प्रिंस्पल ने उस साल का संजे सभी लोगों के लिए पसंद देदा हो गया था ठीक है बहुत अच्छा सब्जेक्ट है यह आपके वड़ मीनिंग है वीडियो को पोश्ट करके देख सकते हैं और मैं आपको इस वीडियो में का आंसर भी इसमें प्रोवाइट करूंगा इस वीडियो में सब्सक्राइब करना चाहता था क्यों चाहता था समझेंगे क्यों चाहता था हाव डीड मदर हैं यानि कहा रहा है कि संजे की बोला ना संजे की मां किस प्रकार से मदद की कितना अच्छा क्वेस्टन है वाट डीड संजे डूवेन ही सागर्ड डौनी इन दर करनल यानि क्या बोल रहा है आपने जैसे मैं पढ़ाया समय वाट डीड संजे संजे ने क्या किया कैसे किया जब उस लड़की को देखा किसमें करनल में डुबते हुए हैं देश्टूडेंस दॉसट टेंट्राइध्र को अपेस संजें अवि ऐसकी डूबीन-श्टडू करनल और रॉर्कार्ट gemacht को अव्ट अव्टेव बीडिए सब्सक्राइब रिखे आपको मोटिवेशन मिलेगा और काम करने में उडजा मिलेगी ठीक है आगे देखिए वड मीनिग वड़ पावर है फिल इन दब्लांक से मैंने इसमें कर दिया है नमबर डाल दिया है शम नमबर बैं नमबर इसमें तो हुझो नृपंड कर दिया है गोठा कि उसे की प्लीजी आ जाज़ी आपको यहां श्किंस पीज comedy की आते। मैं इसमें पुरायत कर रहा हूं देख सकते हैं लेशन नम्बर थर्ड है संजे दब्रेब वाय आप वीडियो को पोश्च करके आप लेख सकते हैं समझ सकते हैं यह है और यह वर्ड मीनिंग है जो भी इस उसमें नहीं मिले होंगे इसमें वह आपको मिल जाएंगे यह देख सकते हैं पुरा मैंने वाट मिनिंग कर दिया है और इस वीडियो को पोस्ट करके अच्छे से आप अपने चैप्टर को कम्प्लीट करिएगा प्लीज मैं आप से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप सिर्फ देखिएगा मत इसको पुरे मन से अपने हाट से जुड़ कर यह क्योंकि स्कूल और ओनलाइन यह दोनों में आज डिफ्रेंस तो है लेकिन अगर हमारे अंदर वो सोच रहेगी तो हम स्कूल को भी अपने घर में ला सकते हैं कि आई यह ट्रांसलेशन है जो मैंने आपको बताया है यह आप इसको कर सकते हैं वीडियो को अंद तक देखें मेरा आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को अंद तक देखने से ही हम पुरी तरीके से इस पॉइंट पर आ जाते हैं कि हमें क्या नहीं आ रहा है और कैसे हम अपने इस प्राबलम को सेल्यूशन में तब्दिल कर सकते हैं ठीक है दोस्तों वीडियो को लाइक करिए, सेर करिए, सब्सक्राइब करिए, सब्सक्राइब करते विए जो बेल आइकन मिलेंगे उस पे आप क्लिक करके आप वीडियो को नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए थेंक यू, गॉड ब्लेश यू, आप सबी रहिए, स्वस्त रहिए, धन्यवाद, तेरे दोस्तों